हेलो दोस्तों दोस्तों आज मैं एक खुशी की बात बोलना चाहता हूँ जो आप सबको शायद पता भी है या नहीं भी, मुझे पता नहीं, बट आज NATA की डेट रिलीज़ हो चुकी है। तो ये डेट जो रिलीज़ हुई है इसमें क्या बताया गया है वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों ये NATA की एग्ज़ाम जो है ये तीन अटेम्प्ट में होने वाली है। ये तीन अटेम्प्ट कौन से कौन से है यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो दोस्तों फर्स्ट अटेम्प्ट जो है ये जून महीने में है, सेकंड अटेम्प्ट जो है वो जुलाई में है और थर्ड अटेम्प्ट भी जुलाई में है। तो एक बात आप आपने गौर की होगी कि फर्स्ट अटेम्प्ट के बाद जो सेकंड अटेम्प्ट है उसके बीच में ट्वेंटी डेज़ की गैप है और सेकंड अटेम्प्ट के बाद थर्ड अटेम्प्ट जो है उसमें भी ट्वेंटी डेज़ की गैप है। तो दोस्तों ये जो ट्वेंटी ट्वेंटी डेज़ की जो गैप है इसका बेनिफिट आपने उठाना चाहिए, आपने अच्छे से स्टडी करना चाहिए। तो दोस्तों अभी जल्दी ही इंफॉर्मेशन ब्राउचर आ जाएगा। तो ये क्या हो सकता है इसके बारे में थोड़ा सा हम चर्चा कर सकते हैं। तो दोस्तों फर्स्ट जो है दोस्तों, तो ये इंफॉर्मेशन ब्राउचर के अंदर क्या हो सकता है, कैसा सिलेबस हो सकता है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। या तो पहले दो साल जो अभी हो चुके हैं उसमें जिस तरह का सिलेबस था उस तरह का सिलेबस आ सकता है, या तो फिर ओल्ड पैटर्न जिसमें ड्राइंग आपको ऑफलाइन करना पड़ता था, पेपर के ऊपर करके देना पड़ता था, तो वो एक टाइप आ सकता है, या तो फिर ये दोनों छोड़ के और कुछ नया टाइप आ सकता है। तो दोस्तों जल्दी ही हमें दो तीन दिन के अंदर ही हमें पता चलेगा कि किस टाइप का सिलेबस रहेगा, तो हमें किस तरह स्टडी करना है उसके बारे में भी हम सोचेंगे। तो दोस्तों जैसा ही ब्राउचर आ जाएगा वैसे ही हम एक वीडियो अपलोड करेंगे, उसके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। तो चलो दोस्तों चलते हैं। Thank you, thank you very much.